मुगल पावर इन 1526 स्टसान अप दिल्ली केम टो औ knife तो दिल्ली में जो स्टान स्वाईती वो थो एन अप हो गई 1526 में मुगल पावर फापे कों सा पौष टार पावर हो गया मुगल पावर बाबर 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 वास देट फाउंडर प्लांडर मुगल प्लावर बाब आउंड़ को फाउंडर उप्लाव मुगल आवस है और रामी यृएस्ट्रावर्टीज ऑब परगाना यह अंति प्लाविंज मुगल को आउन को सैंड्रों यहां medianा तो उसने सुना था कि इंडिया में बहुत सारा पैसा है तो उसने क्या में क्या इंडिया में इयंवेंशन का आकरमन करने का। तो जो इब्राहिम लोधी जो राज्यकर्था था दिल्ली का दावलतकान लोधी वाद गवर्नर अब पंजाब अंडर दावलतकान लोधी पंजाब का गवर्नर था वो सुल्तान के अंडर में था इब्राहिम लोधी पंजाब का गवा दावलतकान लोधी ना को आवलतकाऑ का लोधी राज्यकरा मेंつामितान लोधी बाबर को इन्वाट के अंडर का आप धिल्ली कह लैघागा इब्रहाम्लोधी स्टार्ट विचीज आर्में इब्रहाम्लोधी आपने लकीन निकल गए देर वाद बगाल बिवन ईब्राहाम्लोधी एन बाबर और 21imm – 1526 न पानिपक्त तो बाबर और इब्रहाम्लोधी में इंडिया में, he defeated इब्राहिम लोधी द आर्मी, उसने क्या किया, इब्राहिम लोधी के आर्मी को हरा दिया, पराभव किया इब्राहिम लोधी का, this is known as the first battle of पानिपद, इसी को कहते हैं, first battle of पानिपद, कब हुआ, 21st April 1526, at पानिपद, तो जो पानिपद का battle हुआ, उसके बाद के हुआ, राना संगा जो मेवाल का था, उसने सब भी किंग वो साथ में आ गए, there was a battle between बाबर और राना संगा अच खनुआ, तो जो उनमें battle हुआ, बाबर और राना संगा में खनुआ में, बाबर's artillery and reserve force play a key role in this battle, राना संगा आर्मी बाबर यहां पर powerful बन गया था, क्योंकि पानिपद में भी उसका win मिला था, इसलिए वो powerful बन गया और उसने राना संगा जो खनुआ में battle हुआ उसको हरा दिया, बाबर डेड इन 15-30, 15-33 CE में उसकी death हो गया,